Hello friends, welcome to my channel. So friends, मैं पिछले वीडियो में ये बैटरी पैक बनाया था, ठीक है। सो इस बैटरी पैक को चार्ज करने के लिए मेरे पास कोई चार्जर नहीं है, ठीक है। सो मैं इस Laptop charger को, ये 18.5 वोल्ट में है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, मुझे इस पावर पैक को चार्ज करने के लिए 12.6 वोल्ट की आसपास चाहिए, ठीक है। सो मैं इस 18 वोल्ट की चार्जर को 12 वोल्ट की एक चार्जर में कन्वर्ट करूँगा, ठीक है, इसे चार्ज करने के लिए। और फ्रेंड्स, आप इस पावर पैक को बनाने की वीडियो अगर नहीं देखे हो तो पिछले वीडियो में जाके देख सकते हो। और फ्रेंड्स, मैं इसकी लिंक आई बटन में भी दे दूँगा, ठीक है। और फ्रेंड्स, मैंने इसमें टच स्विच भी लगाया था, सो अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो इसे बनाना। सो अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अब इस चार्जर को ओपन कर लेते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, अब इसकी आउटपुट वोल्टेज को हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। देख सकते हो 18.5 दिखा रहा है, ठीक है। और फ्रेंड्स, यहाँ से इसका वोल्टेज आ रहा है मेन, और यहाँ से होके जा रहा है इस रजिस्टर को होके, ठीक है। तो फ्रेंड्स, हमें इस रजिस्टर को निकाल के यहाँ पे एक पोटेंशियोमीटर को लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये देख सकते हो आप, इस रजिस्टर को निकालना पड़ेगा। फ्रेंड्स, ये 32K का रजिस्टर है, ठीक है। मैंने इसको मेजर किया था।
फ्रेंड्स, ये एक 50K का पोटेंशियोमीटर है, ठीक है। और इसके लेफ्ट और मिडिल लेग पे मैंने दो वायर सोल्डरिंग कर ली है। फ्रेंड्स, अब इस पोटेंशियोमीटर को इस यहाँ पे इस रेजर की दोनों पिनों पे सोल्डरिंग कर लेते हैं, ठीक है। अब इसे चेक कर लेते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स, देख सकते हो ये बढ़ रहा है और कम भी हो रहा है, ठीक है। फ्रेंड्स, अब इसको इसके केस के अंदर असेंबल कर लेते हैं, ठीक है। ये मैंने इसके केस पे एक होल कर लिया है पोटेंशियोमीटर के साइज़ के बराबर, ठीक है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।